नमस्कार दोस्तों, श्टेडी विध हैपिनेस में आप सभी का स्वागत है और दोस्तों सबसे पहले तो आपको वैलेंटाइन स्डे की हार्दिक शुब कामना है मैं विश्वर से कामना करता हूँ कि आपका पढ़ाई के पृति और किताबों से प्रेम बना रहे दोस्तों कल हमने एक वोटिंग करवाई थी और इसमें देखा था कि उत्तर प्रदेश की सरकारी नौकरियों को मिलने में टोटल एवरेज समय कितना लग जाता है नोटिफिकेशन आने से जॉइनिंग तक तो यहां पर आप देखेंगे कि काफी लोगों ने वोट किया है मगर 84% लोगों ने ये काया अनिश्चित काल और ये अनिश्चित काल कहने का जो कारण है दोस्तों वो आप लोगों कोई पता हो गए कि कई बार जो है भरतिया कोर्ट में इस तरीके से फज जाती है कि बहुत ज़्यादा समय लग जाता है पता ही नहीं चलता कि कब तक ये फाइनल हो पाएगी तो दोस्तों जैसे कि मैंने बताया कि आज वेलंटाइन स्डे है और अकसर लोग वादा करते हैं या फिर आपने भी या आपसे किसी से हो सकता है कि ये वादा क्या हो कि मैं सरकारी नौकरी लेके रहूंगा तो दोस्तों सरकारी नौकरी में आप देखी रहें कि कितना समय लग रहा है और ये उत्तर प्रदेश की नौकरी नहीं चाहें ससी की बात कर लें ससी में भी ऐसा नहीं है कि कोई टाइम फ्रेम है कि इस पीरेट के अंदर आपको नौकरी मिल ही जाएगी और ये तो तब है जब आप हर तरीके से तयार है कि स्टेज वन भी क्लियर कर लेते हैं टियर टू भी क्लियर कर लेते हैं ये तो तब है ठीक है तो परिक्षाएं होती हैं चाहें वो आरू की हो या फिर एरू की हो यह अपनी परिक्षाएं जो हैं एक टाइम फ्रेम में करा लेता हैं मैं यह तो नहीं कुँगा कि बहुत जल्दी एक महिना या दो महिना मगर जो बाकी भरतिया हैं उनसे तो तेजी है यह आपने भी अब्जर्व किया होगा दोस्तो और यह चीज़े ऐसा नहीं है कि अचानक से खराब हो गई है आप पूरा इत्यास देखेंगे किसी भी आयोग का तो यह प्रावलम चल ही रही है और धीरे-धीरे करके इनमें सुधार होगा अचानक से एकदम से सुधार नहीं हो सकता मगर जो लोग चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी नौकरी लें सब लोग जानते हैं मगर आपको बता रहता हूं कि आपको बता रहता हूं कि आपने किसी से प्रॉमिस किया है कि हां तो कंप्लीट हो सकता है मगर बाकी जो भरतियां देख रहे हैं आप इतना लंबा समय चल रहा है तो पता नहीं भरती कब होगी इसके अलावा दोस्तों IVPS में आपको बताया और UPSC जो है यानि कि Union Public Service Commission ये अपने कलेंडर के अकॉर्डिंग परिक्षा भी कराता है रिजल्ट भी जारी करता है मगर दोस्तों आपको भी पता है कि UPSC जो है वो Civil Services Conduct कराता है और प्रतेक विक्ती Civil Service की तयारी तो नहीं कर सकता बिल्कु सही बात है दोस्तों मगर जैसे ये एक्जाम है EPFO का अभी हाल ही में निकला था EPFO का परिक्षा Enforcement Officer और Account Officer के लिए तो ये वाली परिक्षा हैं तो दी जा सकती हैं दोस्तों क्योंकि ये objective टाइप परिक्षा है और इसके बाद में direct interview है इसमें descriptive exam नहीं होने वाला है तो ये वाली एक तो परिक्षा अच्छी है तो अगर आप एक निश्चर टाइम फ्रेम में नौकरी पाना चाते हैं तो EPFO अच्छी नौकरी हो सकती है और अगर आप इसके लिए तयारी करें उसके अलावा दोस्तों एक परिक्षा और है असिस्टेंट कमांडेंट की जितने भी ये आम फोस होते हैं CRPF, BSF या फिर SSB जितने भी paramilitary इने बोला जाए तो इसके अंदर चाउन सो ग्रेट पे पे नि इसके साथ मर्ज कर दिया जाए ठीक है तो जो लोग इस परिक्षा को देना चाहते हैं वो पूरा UPSC की साइट पर जाकर देख सकते हैं कि कब इसका notification आ रहा है और कैसे इसकी तयारी करनी है सब जानकारी आपको मिल जाएगी ठीक है दोस्तों तो मैंने कहा आप लोग को बत दूबत नहीं है नौकरी की तो आराम से तसली रखें और दोस्तों जैसे कि अब देखा गया है कि लखनों में भी जो आयोक की बाहर कई लोग धरना देते हैं उन सब चीजों से भी जो चीज़े हैं वह धीरे-धीरे करके इंप्रूफ हो रही है मैं यह नहीं कूँगा ठीक इतने आर्थिक रूप से समर्द्द्द्ध नहीं होते हैं कि सिर्फ और सिर्फ तैयारी कर पाएं तो आप खुछ ना कुछ जो है पार्ट टाइम जॉब भी कर सकते हैं मगर जॉब करते समय आपको यह धियान रखना है कि कोई भी जॉब आप चुनते हैं तो ऐसा नहों कि आप स्टेडी से बहुत जादा दूर चले जाएं आपका जो फ्रेंड सेर्किल होना चाहिए वो भी ऐसी लोगों का होना चाहिए जो की तैयारी कर रहे हूं अधरवाइस जो है जॉब के बाद तैयारी चूटते हुए देर नहीं लगती है ठीक है और जो लोग इस समय पर तैयारी के साथ में जॉब कर रहे हैं तो मैं उनसे अनुरोद करूँगा है कि आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आप इस समय पर कौन सी जॉब कर रहे हैं प्राइवेट में जिसे की बागी लोगों को भी अच्छे सुजाव और प्रैक्टिकल सुजाव दिये अच्छी बात है दोस्तो बहुत लोग होश्यार होते हैं तो देखिए दोस्तो यह लक का यहां पर फैक्टर काम करता है कि आपको नौकरी जल्द ही मिल जाती है मगर ऐसा नहीं है कि लक ऐसे विक्ति को नौकरी दिला देगा जिसने कभी तैयारी ही नहीं की तो तैयारी तो